हेलो दोस्तों, आज हम रूपन माता के मंदिर में तेजगढ़ के जंगलों में आए हैं। यहाँ पर हम बिना सोर्स साधन के मैगी बनाकर खाएँगे और लुत्फ़ उठाएँगे। कैसे आप बिना सोर्स साधन के जंगलों में मैगी बनाकर खा सकते हो, इसका बहुत ही आसान तरीका बताएँगे। वीडियो में अंत तक बने रहना, बहुत सारे सीक्रेट बताएँगे। तो चलो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने टमाटर, प्याज और मिर्च ली है। इनको लंबी लंबी स्लाइस में काट रहे हैं हम। इस टाइप से एक कढ़ाई ली है, उसमें ऑयल गरम करके मिर्ची को फ्राई किया है। सबसे पहले मिर्ची को फ्राई कर रहे हैं हम। जंगलों में मैगी बनाने का आनंद ले रहे हैं। प्याज ऐड कर दिए उसमें, प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे। इस टाइप से देखिए देसी चूल्हे पे हम चाकू की सहायता से इनको हिलाया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जंगलों में सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं रहती है, जुगाड़ करके चलाया जाता है। इस टाइप से देखिए अच्छे से फ्राई किया जा रहा है प्याज और मिर्ची को। जंगल में बहुत सारे जुगाड़ करना पड़ते हैं, सारे साधन अवेलेबल नहीं रहते हैं। टमाटर ऐड कर दिए अब हमने, प्याज हरी मिर्ची के बाद टमाटर ऐड कर दिए। सबकी हमने लंबी लंबी स्लाइस में कटिंग करी है। इस टाइप से देखिए सबको अच्छे से फ्राई किया जा रहा है और चाकू की सहायता से इनको मिक्स किया जा रहा है अच्छे से। चम्मच हमारे पास अवेलेबल नहीं है। इस टाइप से सभी को अच्छे से फ्राई करेंगे हम। आज हम जंगली जंगल में मैगी बनाने का आनंद लेने के लिए आए हैं। इस टाइप से सभी को अच्छे से फ्राई होने देंगे। दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई हो रही है हमारी सभी चीज़ें। उसके बाद मैगी मसाला ऐड किया जा रहा है इसमें, प्याज, टमाटर और मिर्च में मैगी के मसाले, थोड़ा सा केचप डाला है, किसान केचप। इससे हमारे मैगी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और बहुत ही स्वादिष्ट हमारी मैगी बनेगी। इस टाइप से सबको अच्छे से फिर मिक्स किया जाएगा चाकू की सहायता से। इस टाइप से हमने मसाला तैयार किया है। इसको एक बाउल में अच्छे से नि, निकाल लेंगे। एक बाउल में निकाला गया है मसाला। हमने टमाटर, प्याज और मिर्ची का तैयार किया है ऑयल में फ्राई करके अच्छे से। इस टाइप से कढ़ाई में पानी ऐड करेंगे। एक बड़ा लोटा पानी ऐड किया है।
पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद मैगी ऐड करेंगे। इस टाइप से मैगी ऐड किया जा रहा है। इस टाइप से देखिए मैगी को ऐड किया जा रहा है पानी के अंदर। पानी अच्छा उकलने के बाद मैगी को ऐड करना है आपको। हमने तीन से चार पाउच मैगी के लिए हैं, उनको अच्छे से पानी में उबालेंगे। इस टाइप से देखिए हमारी मैगी अच्छे से बन रही है। इसी टाइप से आप जंगल में बड़ी आसानी से मैगी बना के खा सकते हो बिना सोर्स साधन के। थोड़ा और ऐड करेंगे हम इसमें मैगी के पाउच, जितने भी पाउच निकले सारे ऐड कर देंगे इसमें, चार पाउच। इस टाइप से सभी मसालों को ऐड कर दिया है मैगी में हमने और अच्छे से हमारी मैगी बन रही है धीरे धीरे। देसी चूल्हे का जुगाड़ किया है हमने। देसी चूल्हे पे आज हम लकड़ी की आग से मैगी बना रहे हैं। थोड़ा मैगी मसाला, मैजिक मसाला मैगी का, इससे टेस्ट बढ़ेगा हमारे मैगी में और, और बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगेगी मैगी हमारी। इस टाइप से देखिए हमने जो मसाला तैयार किया था वो ऐड कर देंगे ऊपर से। प्याज, टमाटर और मिर्ची का तेल में फ्राई करके मसाला वो ऐड कर दिया मैगी में। इस टाइप से सभी को अच्छे से चाकू की सहायता से मिक्स करेंगे और इस टाइप से हमारा मैगी बहुत ही अच्छी तरीके से बन के तैयार हुई है। इसी टाइप से आप जंगल में मैगी बनाएंगे। थोड़ा और मैगी मसाला ऊपर से ऐड कर देंगे, आधा और बचा हुआ था पाउच वो ऐड कर देंगे। इसी तरह से हमारी मैगी पूरी तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। इसी टाइप से आप मैगी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी। ऊपर से थोड़ा और नींबू निचोड़ देंगे टेस्ट लाने के लिए। नींबू का यूज़ किया है हमने आखिरी में, एक नींबू डाला है जिससे हमारे मैगी में जान आ जाए और टेस्टी और स्वादिष्ट लगे। तो दोस्तों इसी टाइप से आप जंगल में मैगी बना के बड़ी आसानी से खा सकते हो बिना सोर्स साधन के। केले के पत्ते पे प्लेटें नहीं है तो हमने केले के पत्ते का यूज़ किया है। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।